इस वीडियो में हम आपको apaar id बनवाने के लिए विद्यार्थी के माता-पिता कानूनी अभिभावक की सहमति का फॉर्म भरना सिखाने वाले हैं। अगर आपको भी आपकी स्कूल से इस तरह का फॉर्म मिला है तो इस वीडियो में हम आपको इस फॉर्म को भरना सिखा रहे हैं। तो सबसे पहले देखिएगा, आपको इस फॉर्म पर विद्यालय का नाम लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको दोस्तों इस विद्यालय के नाम के आगे ही आपके विद्यालय यानी आपका जो स्कूल का नाम है वो पूरा नाम आपको अपने स्कूल का यहाँ पर लिख देना है। अपने स्कूल का नाम लिखने के बाद आपको यहाँ पर देखिएगा मैं सहमति प्रदाता का नाम, तो यहाँ पे सहमति कौन देगा, आपके माता या पिता। तो अगर आप अपने माता का नाम लिखना चाहते हैं तो आपको अपने माताजी का नाम यहाँ पर लिख देना है। वहीं दोस्तों अगर आप अपने पिताजी का नाम लिखना चाहते हैं तो आपको अपने पिताजी का नाम यहाँ पर लिखना है। आप अपने माता या पिता दोनों में से किसी का भी नाम लिख सकते हैं और आपको यहाँ पर रक्त संबंधी पर टिक कर देना है। इसके बाद देखिएगा, आपको अपने माता या पिता का नाम लिखने के बाद नाबालिग विद्यार्थी का नाम यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको विद्यार्थी का नाम लिखना है, यानी जो स्टूडेंट है उसका नाम यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद आपको देखिएगा नीचे पहचान पत्र का नाम लिखा हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर देखिएगा आपको क्या लिखना है। अगर आप अपने यहाँ पर देखिएगा सहमति प्रदाता के नाम में अपने पिताजी का नाम लिख रहे हैं तो आप अपने पिताजी का आधार कार्ड दे सकते हैं। तो पहचान पत्र का नाम में अगर आप आधार कार्ड नंबर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर आधार कार्ड लिख देना है। आपको यहाँ पे आधार कार्ड लिखना है और पहचान पत्र संख्या में आपके जो पिताजी के आधार कार्ड के नंबर है वो आधार कार्ड के नंबर आपको यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद आपको नीचे आ जाना, यहाँ तक आपका फॉर्म भरकर तैयार हो जाएगा। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिएगा भौतिक सहमति का तिथि, आप जिस दिनांक को इस फॉर्म को भर रहे हैं उस दिन की आपको डेट यहाँ पर लिख देनी है। यहाँ पर देखिएगा भौतिक सहमति का स्थान, आप जिस जगह पर निवास कर रहे हैं उस स्थान का नाम आपको यहाँ पर लिखना है। और यहाँ पर देखिएगा हस्ताक्षर आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। आप यहाँ पर देखिएगा अगर आप अपने पिताजी का नाम यहाँ पर लिख रहे हैं तो आपको अपने पिताजी के हस्ताक्षर यहाँ पर करवाना है। अगर आप यहाँ पर देखिएगा मैं सहमति प्रदाता का नाम में अगर आप अपने माताजी का नाम लिख रहे हैं तो आपको हस्ताक्षर में अपने माताजी के हस्ताक्षर यहाँ पर करवानी है। तो देखिएगा नीचे वाला जो फॉर्म है इसे आपको छोड़ देना है, या आपके विद्यालय प्रमुख, अधिकृत शिक्षक या विद्यालय के कर्मचारी के द्वारा भरा जाएगा। इसे आपको नहीं भरना है, आपको इस फॉर्म को यहीं तक ही भरना है। तो देखिएगा, बिल्कुल आसान सा फॉर्म है, इसे आप एक मिनट के अंदर भर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है और यहाँ पर आपको अपने माता या पिता दोनों में से किसी का भी आप नाम लिख सकते हैं। रक्त संबंधी पर आपको टिक करना है, यहाँ पर विद्यार्थी का नाम लिखना है। आप अपने पिताजी का नाम लिख रहे हैं तो यहाँ पर देखिए पहचान पत्र में आप अपने पिताजी का Aadhaar card, voter ID card, PAN card दे सकते हैं। पिताजी का अगर आधार कार्ड बना हुआ है तो यहाँ पे आपको आधार कार्ड लिखना है और अपने पिताजी के आधार कार्ड के नंबर यहाँ पर आपको लिख देना है पहचान पत्र संख्या के आगे ही। और यहाँ पर देखिए डेट लिखना है, अपना स्थान और पिताजी के हस्ताक्षर आपको यहाँ पर करवा लेना है। तो इस तरह से दोस्तों आप आसानी से apaar id बनवाने के लिए विद्यार्थी के माता-पिता, कानूनी अभिभावक की सहमति का फॉर्म भर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।